हेलो एवरिवोन वेलकम टू आवर चैनल होप यू अल गुड और सेफ सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं लेट्स केट स्टार्टेड यहां पर हमने एम साइस का मास्क बनाया है हमारी फैबरिक की लंबाई और चौडाई 30 संटिमेटर है इस मास्क को बनाने के लिए हम वन पी और हमें ट्राइंगल का शेप बनाना है इस तरीके से फाब्रिक को दूसरे के अकॉर्डिंग हमें सेट करनी है और एक बार हम इसके पर आरंड कर लेंगे आरंड से फाब्रिक बहुत ही फास्ट सेट हो जाता है और इसके बात की दूसरा वाला कॉर्णर है ना नीची की करनी है और हमें हमारा मिडल प्लेस फाइंड करना है यह देखी यह मारा मिडल प्लेस हमें यह पर डॉट करनी है इस तरीके से और इसके बात फ्रंस हम इसके उपर मार्किंग करेंगे तो यह जो मिड़ वाला प्लेस है ना हमें यहां पर स्किल को रखनी है और इसके उपर क की साइड में 3 संटिमीटर पर एक ट्वाड बनानी है सेम सी तरीके से हमें मिड्ल से लेते वे नीची की साइड में भी 3 संटिमीटर देना है और इसके बाद यह जो हमने 3 संटिमीटर लिया है यह से उपर वाले 4 संटिमीटर और फिर इसके बाद दूसरी साइड का जो 3 संटि की हल्प से यह देखिए इस तरीके से हमें दूसरे को मिलाना है इसके बाद जो हमारा नीची की साइड वाला कॉर्णर है ना वहां पर हमें स्किल को रखनी है और अंदर की साइड में 9 cm पर एक डॉड बनानी है सीम यही प्रसेस अप्लाई करते वे दूसरी साइड भी हमें 9 cm अब यह जो हमने डॉड किया है ना वहां से में फैबरिक को अंदर की साइड में फोल्ड करना है इस तरीके से फैबरिक को वहां से हमें स्टेट करना है और निची की साइड में जो फोल्ड हो रहा है ना वह वाले प्लेस पे में प्रस करनी है यह देखिए वाला प्लेस और यह जो लाइन बन कर आया है हमें इस दूख करना हुआ है ऑपको समझ में आ गिया होगा और सेम यही प्रोसर्स हमें दूसरी साइड भी अपलाई करनी है só आप तेख सरीके से हमने सेकंड साइड में ईह लाइन ड्रों किया है कि हिरे फ्रेंट्स अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक दोस्तों के साथ शेयर और हमें सब्सक्राइब करना ना बूले और साइट में सो पहल का आइकन हो उससे भी तबाना ना बूले अगर आप बेल के आइकन को दमाते हो ना तो आपको सारी नियुटिफिकेशन इसें काथ फ्रेंड्स फैबरिक को हम पिनकी हर्प से सेक्योर कर लेंगे ताकि फैबरिक इधर सो दर ना हो और जुआ हमने लाइन डुटिया है ना फ़र्स साइड यहां पर हमें स्लाइ लगानी है और दूसरी साइड जो हमारा था यह वाला बीच वाला प्लेस हमें इसके उपर स्लाई लगानी है और लास्ट में ये वाला साइड हमने जहां पर भी निशान बनाया है हमें उसके उपर स्लाई लगानी है तो चलिए हम इसके पर स्लाई लगा लेते हैं ये स्लाई का फर्स्ट स्टेप है फरंस ये एक स्टाइलिस फैस मास्क है और ये बहुत ही इजिया बन झाल झाल एड़ एड़कर बाह से लड़ हो यू एड़ एड़ा एड़़ हो झाल यह देखे फ्रेंट्स जहां पर हमे निशन बनाया था यहां पर हमने वहां फारी लगा ली इसके बाद जहां जहांशने लगाई आना वहां पर जो एक्स्तरा फञबुरिक है हमें ऊसे करक करना लेनी है सिस्lands FARE C Union side साइड में फैबरिक को कट करना है और उसके बाद इसलाई है उसके नजदीक में स्मॉल स्मॉल सा कर लगा लेना है बीच में यही प्रसेस अपलाई करनी है और लास्ट में भी हम इसे तरीके से कट करना है ताकि यह फैबरिक जो कट होगा ना हम फैबरिक को अंजर की साइड म फोल्ड करेंगे तो यह फैब्रिक मिडिल में ना आए इसलिए हम इसे कट करते हैं कट कर लेने के बात चलिए वह हम सेट करते हैं कि मैं लादानी है तो फ़र्णस फैब्रिक को इस तरीके से अंदर की साइड से हमें खोल ली है और जो आफाय किया था ना साइड में यह देखी यह दिस्टेट वाली साइड थी यह वाली यहां वाला जो फाब्रिक है ना मारा जो दूसा स पर इस्टरीके से ओवर्लैप करना है और इसके अकवर्डिंग सेट कर लेनी हैं यह देखिए हमने से सेट कर लिया है अब हम इसे बीच से फोल्ड करेंगे फोल्ड करने के बाद आपकी फाब्रिका शीप यह होना चाहिए फ्रिंट इस फोल्ड कर लेने के बाद इस फंस्सा आई नहीं करनी है यहां पर इसके बाद जो हमारा फाब्रिक का उपर का साइड आ खुला साइड है यहां पर हमें जो फाब्रिक के पूरी साइड में स्लाइक करनी है और यह बीच है ganze इंहां पर ओड़र तो जलिए हम इसके उपर स्लाइल लगा लेते हैं किसमे कुटने हैं इसके नंडर लेक हैं कि अच्का का रह्माल कि थे तक्तुनिए रहते हैं कि ऊथ करें सेखू लेड़क् nevertheless अंडर इसे हों हैं कि अजय हो जाने के बाद जो में स्लाई किया है ना उसके नजदीक में दो चार कर्स लगा लेंगे पूरे फैबरिक के तेखिए हमने यहां पर जो रहा है यहां से हम फैबरिक को सिधा करेंगे दो चलिए अपने फैबरिक को सिधा कर लेते हैं इस वीडियो में मैंने कोई भी कठ नहीं किया मैंने एक को अराम से दिखा干 कि हम ने किस तरीके से फाब्रीक को सिधा किया है फिर दोसी साइट की कि आप देख लो कि किस तरीके से फाब्रिक सीधी की जाती है और फ्रेंट्स कोई भी क्वारेज हो तब कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो कि अएल're खड़ कर दोब किस तरीके सीधी जाती है अच्छाви झाल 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 कर लेने के बाद इतनी भी बूशा उससे हमने पिन की हल्प से निकाल लिया और यह धिखे फ्रेश्ट जोगें हमें इससे अंदर की साइड में फोल्ड करना है और हमें फैब्रीक के ऊपर एरन कर लेनी है मैंने इसके ऊपर एरन करते वे नहीं दिखाया है बड मैंने इसके ऊपर एरन कर लिया है यह देखिए और इसके बाद फ्रेंस अब हमें सेट करना है कि फैब्रीक को हम किस तरीके से आपसे पहले हम फाब्रिक को आपको बीच wanna आ को बीच से फोल करनी है और यह जो साइड में common वसाइड में अंदर की साइड में फोल कर ना है जो उपर माला प्लेreck है ना हमें इसे उपर की साइड से फोल कर इस के बाद जो चोँए canar है ना इसे हम निची की साइट से half आट लगा लेंगे और जो मिडम्ड प्लेस हो और या वहां पर एक ड्वाट लगालेंगे इस तरीके से आपको has M.Fua करनी है और यह यह जो हमने डॉट किया है ना हम यहां पर लगाएंगे लास्टिक तो इस मास्क लाने के लास्टिक हमने यूज किया है उसकी साइज 18 cm है और हमने टू प्यूस अफ लास्टिक लिया है तो चलिए अब लास्टिक के सेटिंग करते हैं लास्टिक का जो पहला कॉनर है ना हमारे फाबरी का जो फर्स साइड है फोलेट साइड जो अंदर की साइड में पहले हमें वहां रखनी है यह देखिए मैं आपको दिखा देती हूं कि कहा रखना है फर्स साइड को यह वाला प्लेस जो डॉट है वहां पर हमें सेकंड करनी है यह देखिए फर्स साइड यहां पर जाएगा और हम इसे पिन की हल्प से सिक्यूर कर लेंगे और दूसरा साइड है जो हमने डॉट किया है हमें वहां पर रखनी है होप आपको वीडियो देखकर सारी बाते समझ में आ जाएंगी इस तरीके से यहां पर रखना है औ करने हरा इसार बाते सारी बाते सारी कर पर एफने है जो हमने तर दो हमने है जाल दाएगा बाती सार्षा यहां पर जाली है आएगा ओखना है टक ़िसा है कर लेने के बाद अब हमारा लास्ट और फाइनल स्टेप है थर्ड स्टेप की हमें हमारे फाबरिक के पूर साइड में स्लाइ करनी है फेर्प हमे इस तरीके से खोल लेंगे और फेस्ट जो फाबरिका शेप है ना उसके अकॉर्डिंग जो पहला वाला कोनर है यहांसे स्टाट करते हुए हमें इसके पूरे साइड में लाइक करनी है इस तरीके से जोमार येला स्ट्ट की है और जो हमारा झाल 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 यहां पर हम फिल्टर पॉकिट के इसे यूज कर सकते हैं अगर आप चाहो तो यहां पर हम जो मारा सजिकल मास्क होता है उसे डाल सकते हैं इस मास्क पूरा लुग देख सकते हो इसमें जो लास्टिक है न वो उपर की साइड में और यह तू इन वर्न शाम का मास्क है आप चाहो तो यह फिर साइड से या फिर यह अंदर की साइड से यूज कर सकते हो अगर आपको इसमें सर्जिकल मास्क लगानी है तो आपको इसे इस तरीके से यूज़ करना होगा अंदर की साइट से होप आपको समझ में आ गया होगा इस मास्क का लूग अराम से देख ले यह टू लेयर मास्क है जो बहुत भी पॉफेक्ट है अभी जो हमारा समर्शिजन है उसके लिए है और इसे हम इस तरीके से फोल्ड भी करके दिखा देते हैं जो यह जो प्लेस है लास्ट्रिक वाला यह हमारा उपर की साइड में लाले जाटेट है आज की लिए इतना ही मृत ओंडेगे कुछ नहीं और इंस्रेस्टिंग के साथ वेडियो अची लगे तो वीडियो को लाइक दोस्तों के साथ शेरेपर हमें सब्स्क्राइब करना ना भूले कीव फ़ूर्टिंग के इस पोटिए रहए भी तर स्टेक्समी है